हेलो गाइस, कैसे हो आप सब लोग। मैं दीपक एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल PlusMinus पे। तो SBI का जो PO का नोटिफिकेशन है वो निकाल दिया SBI ने, और ये फॉर्म आप कब से फिल कर सकते हो वो आप फिल कर सकते हो 22 सितंबर से लेकर, यानी कि 22 सितंबर जो कि कल है उसको 12 अक्टूबर तक आप फॉर्म फिल कर सकते हो। 22 सितंबर से लेकर 12 अक्टूबर तक आप फॉर्म फिल कर सकते हो। एप्लीकेशन फ़ीस जो होंगी वो वो भी आप 22 सितंबर से लेकर 12 अक्टूबर तक आप एप्लीकेशन की फ़ी आप भर सकते हैं। इसमें कोई एक्स्ट्रा डेज नहीं दिए गए हैं। तो 12 आपका लास्ट डेट होगा, कल से आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएंगे। और जो इसका जो प्रीलिम का जो एग्ज़ाम का जो कॉल लेटर यानी कि एडमिट कार्ड का जो आएंगे वो फर्स्ट या सेकंड वीक दिसंबर में आ जाएंगे। और जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन जो होगा प्रीलिम का वो रहेगा 17, 18, 19 और 20, यानी कि 4 दिन उन्होंने रखे हैं दिसंबर के फर्स्ट और सेकंड वीक में आपके कॉल लेटर यानी कि एडमिट कार्ड आ जाएंगे। 17, 18, 19, 20 को आपका एग्जाम होगा SBI PO का। और जो डिक्लेरेशन होगा रिजल्ट का प्रीलिम का वो होगा दिसंबर 2022 में या फिर जनवरी 2023 में आपका जो रिजल्ट है प्रीलिम का वो आ जाएगा। और जो मेन एग्ज़ाम का जो कॉल लेटर है वो आपका जनवरी और या फरवरी, जनवरी के लास्ट में या फेब के स्टार्टिंग में आपका जो मेन एग्ज़ाम्स का है जो वो आपका कॉल लेटर आ जाएगा। और ऑनलाइन एग्ज़ाम, ऑनलाइन जो मेन एग्ज़ाम होगा वो भी मतलब अगर जनवरी में रिजल्ट वो जनवरी में अगर कॉल लेटर आते हैं जनवरी में ही आपका एग्ज़ाम हो सकता है, और फरवरी के फरवरी में भी आपका एग्ज़ाम हो सकता है मेन जो मेंस एग्ज़ाम होगा। और जो रिज़ल्ट होगा मेंस का वो फरवरी के लास्ट लास्ट वीक तक आ सकता है। फरवरी 2023 का इन्होंने डेट दिया, कोई एग्जैक्ट डेट नहीं दिया, जस्ट मंथ बताया इन्होंने। तो फरवरी 2023 में आपका मेन रिजल्ट आ सकता है। और जो जो फेज़ थ्री कॉल लेटर जो आएंगे वो 2023 फेब 2023 में आ सकता है। और जो साइकोमेट्रिक टेस्ट ये जो जिसमें जीडी वगैरह होती है वो आपका फेब या मार्च 2023 इन्होंने दिया है। और interview and group exercise Feb March 2023 में आपको दिया है। और डिक्लेरेशन जो फाइनल रिजल्ट होगा वो मार्च के लास्ट तक आपका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। तो ये सब कुछ इन्फॉर्मेशन थी। और जो download of call letter for pre exams training, मतलब जो एस सी एस टी हैं, रिलीजियस माइनॉरिटी जो बिलोंग करती हैं उनके लिए भाई ये कुछ ट्रेनिंग वगैरह भी SBI प्रोवाइड करवाता है, तो ये सब उसके बारे में इंफॉर्मेशन है। अब बात कर लेते हैं कि भाई इसमें एज रिलैक्सेशन क्या रहेगी। तो जो एज लिमिट जो रहेगी वो 21 साल से नीचे नहीं हो सकता, और 1/4/2022 यानी कि 1 अप्रैल 2022 को 30 साल से ऊपर नहीं हो सकता। तो यानी कि मैक्सिमम एज लिमिट आपकी 30 होनी चाहिए। यस, अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको कुछ एज रिलैक्सेशन मिलेगा, यानी कि अगर आप शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब्स हैं तो आपको 5 साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। OBC with non creamy layer certificate है आपके पास तो 3 साल का आपके पास एज रिलैक्सेशन मिलेगा। और पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटीज़ हैं उनके लिए आपको अगर उसमें पीडब्ल्यूडी में अगर आप एस सी एस टी हैं तो उसमें आपको 15 साल का मिल जाएगा, और ओबीसी है उसमें आपको 13 साल का मिल जाएगा, और जनरल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी उसमें आपको 10 साल का मिल जाएगा, और एक्स सर्विसमैन के लिए आपका 5 साल का एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। तो ये सब कुछ बातें थी। इसमें क्या क्या आपका फिजिकल जो हैंडीकैप जो स्टूडेंट्स होते हैं उनके लिए क्या क्या क्राइटेरिया रहेगा वो इस इन सब में लिखा हुआ है। ब्लाइंडनेस कितना होना चाहिए, लो विजन क्या है, तो वो सारी चीज़ें आपका इसमें मिल जाएगा। आप इसको जो भी कंसर्न आपका है उसमें आप चेक कर सकते हैं। अब सिलेक्शन प्रोसीजर में क्या रहेगा भाई, जो प्रीलिम का जो सिलेक्शन प्रोसीजर रहेगा उसमें आपको टोटल हंड्रेड मार्क्स का आपका क्वेश्चन होगा, टोटल वन हर आपका आपका जो एग्ज़ाम होगा वन आवर का एग्ज़ाम होगा, और जो उसमें मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी मिनट्स आपको दे दी जाएंगी। English language, quantitative aptitude, reasoning ability आपको 20 मिनट के लिए ही वो आपका पर्टिकुलर ड्यूरेशन के लिए होगा सिर्फ, यानी कि ये नहीं है कि आप 20 कोई भी सेक्शन आप खोल सकते हैं, सिर्फ इंग्लिश आपका 20 मिनट के लिए ही खुलेगा। उसके बाद एक बार आपने सबमिट हो कर दिया या फिर सबमिट ऑटो सबमिट हो जाएगा 20 मिनट के बाद, तो आप दोबारा इंग्लिश को नहीं, आप दोबारा एग्जाम में इंग्लिश को नहीं अटेम्प्ट कर सकते। ऐसा ही सिमिलरली क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड है, ऐसा ही सिमिलरली रीजनिंग एबिलिटी, यानी कि पर्टिकुलर 20 मिनट्स आपको दी जाएंगी, उसके अलावा आपको उस सेक्शन के लिए एक्स्ट्रा मिनट्स नहीं मिलेंगे। तो ये आपका 100 मार्क्स का टोटल क्वेश्चन होंगे और 35 मार्क्स 30 मार्क्स के होंगे इंग्लिश के, 35 होंगे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के और 35 मार्क्स होंगे रीजनिंग एबिलिटी के। अब मेंस की बात कर लेते हैं तो मेंस का ड्यूरेशन जो रहेगा वो आपका टोटल 200 मिनट्स रहेंगे, टो, टोटल 200 क्वेश्चन रहेंगे। टोटल जो ड्यूरेशन रहेगा वो थ्री आवर्स का रहेगा, यानी कि 180 मिनट्स आपका रहेगा। अब इसमें भी सिमिलरली रहेगा कि भाई इसमें जो फर्स्ट सेक्शन रहेगा रीजनिंग एंड कंप्यूटर एप्टीट्यूड, जिसके 40 क्वेश्चंस आएंगे 50 मार्क्स के, यानी कि 50 मिनट्स आपको टोटल दी जाएंगी। Data analysis and interpretation 30 questions आएंगे 50 मार्क्स के, 45 मिनट्स आपको टोटल दी जाएंगी। जनरल इकोनॉमी और बैंकिंग अवेयरनेस के आपके 50 क्वेश्चंस आएंगे 60 मार्क्स के, 45 मिनट्स आपको टोटल दी जाएंगी। और इंग्लिश लैंग्वेज के आपके पास 35 क्वेश्चन आएंगे 40 मार्क्स के, यानी कि 40 मिनट्स आपको टोटल दी जाएंगी। टोटल जो होंगे वो 200 मार्क्स का क्वेश्चन होंगे और तीन घंटे आपका जो एग्जाम चलेगा वो तीन घंटे चलेगा। जो टोटल क्वेश्चंस होंगे वो 155 क्वेश्चन होंगे। और इंग्लिश का जो डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा इसके लिए English language letter writing and essay के लिए भाई उसके दो क्वेश्चन होंगे, 50 मार्क्स का होगा और टोटल वो 30 मार्क्स का 30 मिनट्स के लिए आपको दी जाएगा। यानी कि मेंस जो होगा आपका टोटल 250 मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा जिसके लिए आपको साढ़े तीन घंटे दिए जाएंगे।
और जो पेनल्टी रहेगी वो आपकी 0.25 रहती है, वन फोर्थ आपका जो नेगेटिव मार्किंग रहती है वो रहेगी। और उसके बाद साइकोमेट्रिक टेस्ट के लिए आपको भाई मैक्सिमम मार्क्स इसका ट्वेंटी, एक ग्रुप एक्सरसाइज के लिए ट्वेंटी रहेगा, इंटरव्यू के लिए थर्टी रहेगा, टोटल फिफ्टी मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा, टोटल फिफ्टी का आपका रहेगा। अब ओवरऑल की बात कर लेते हैं तो मैक्सिमम मार्क्स कितने रहेंगे फाइनल सिलेक्शन के लिए आपके पास ढाई सौ मेंस का हो गया, ग्रुप एक्सरसाइज फिफ्टी की होगी जिसमें आपका इंटरव्यू भी आ जाता है, टोटल थर्टी, टोटल थ्री हंड्रेड का आपका एग्जाम कंडक्ट किया जाएगा। टू फिफ्टी का मेंस, प्रीलिम जो है वो क्वालिफाई रहता है, मेंस टू फिफ्टी का, ग्रुप एक्सरसाइज फिफ्टी की, एंड नॉर्मलाइज अगर इसको कर देंगे तो सेवेंटी फाइव मार्क्स का मेंस रहेगा और ट्वेंटी फाइव मार्क्स का आपका ग्रुप एक्सरसाइज रहेगी। टोटल हंड्रेड मार्क्स में से आपका जो, जो रिजल्ट आएगा वो हंड्रेड मार्क्स से आएगा, जो नॉर्मलाइज मार्क्स करने के बाद, ठीक है। तो ये सारी कुछ डिटेल्स थी। अब इसमें आप जाके देख सकते हैं टोटल वैकेंसीज कितनी थी, इसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। जस्ट एक मिनट मेरे को दे दीजिए। टोटल वैकेंसीज काफ़ी सारी वैकेंसीज थी इसमें। ओके, कहाँ गई वैकेंसी, जस्ट अ मिनट, जी हाँ ये रही। वैकेंसीज जो थी कैटेगरी वाइज अगर बात करें एससी की तो 240 रेगुलर वैकेंसी, यानी कि इसमें बैकलॉग वैकेंसीज भी हैं। एससी की 240 रेगुलर हैं जो अब की बार नई वैकेंसी आई है, और बैकलॉग वैकेंसी 30 है। एसटी के लिए 120 नई वैकेंसी आई है, 11 बैकलॉग वैकेंसी। ओबीसी के लिए 432 नई वैकेंसी आई है और बैकलॉग वैकेंसीज 32 है। ईडब्ल्यूएस की 160 वैकेंसी है, बैकलॉग वैकेंसी कोई भी नहीं है। यूआर की सबसे ज़्यादा वैकेंसी आई है, 648 वैकेंसी यूआर की आई है, बैकलॉग की कोई भी वैकेंसी नहीं है। टोटल बात करें जो नई वैकेंसीज आई हैं वो 1600 वैकेंसीज आई हैं और तिहत्तर जो है वो बैकलॉग वैकेंसी बची हुई हैं। टोटल बात करें तो 1673 की वैकेंसी आई है। और वीआई जो विजुअल जो हैंडीकैप होते हैं उसके लिए 16, एचआई की 16 वैकेंसी, एलडी के 16, डीएनडी के 16। तो ये सारी कुछ वैकेंसीज आई हैं, इन वैकेंसीज को आप देख लीजिए। और ये जो फॉर्म आप भर सकते हैं वो कल से स्टार्ट हो जाएंगे, फॉर्म आप फिल कर सकते हैं और बाई बारह तारीख यानी कि बारह अक्टूबर तक आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो ये एक छोटी सी वीडियो थी जिसके जो जो फॉर्म फिल करना चाहता है SBI का वो फिल कर सकता है। और जिन्होंने अभी तक चैनल को लाइक्स नहीं किया, शेयर नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, तो वो प्लीज़ इसको शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारे ऐसे ही नई नई वीडियोस आपको पता चल जाएंगे कि कौन सी वैकेंसी आने वाली है। तो ये एक छोटी सी वीडियो थी। Till then take care, bye bye, see you in the next video.